Hello Student, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर झंड इंडियन Air Force navy पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Mock Test की जो सीरीज हमने स्टार्ट कर रखी है उसमें हम आपके 20 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। किसी Mock Test में जो हमारा बड़ा Mock Test होता है उसमें हम 40 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जो हमारा वीक में 2 दिन होता है। सो गाइस, आज का जो Mock Test होने वाला है वो 20 क्वेश्चन होने वाला है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट खास होने वाला है, क्योंकि होल सिलेबस से आप सभी जानते हैं कि होल सिलेबस से हमारा Mock Test होने वाला है। सो Mock Test नंबर जो हमारा है ये 15 है और इसमें हम देखेंगे आपके क्वेश्चन 20। सो गाइस, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और ब-, देखते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन किससे है? स्पॉटिंग एरर से। हम जैसा कि जानते हैं कि हमारा जो क्वेश्चन आता है पहले स्पॉटिंग एरर से आता है। ठीक है, अब बात करें our professor at the through our professor thought us that one should respect the religious of the other as much as his own. मतलब कि जो प्रोफेसर थे वो उन्होंने सोचा था कि हमको मतलब कि हर धर्म की क्या करनी चाहिए, एक रिस्पेक्ट करनी चाहिए, एक सम्मान कर, सम्मान करना चाहिए, ठीक, हर एक धर्म की। तो यहाँ पे बात करें तो वो आपके, अब जब आप लोग जानते हैं कि कभी भी सब्जेक्ट हमारा जो वन आता है तो उसके अकॉर्डिंग जो हमारा ऑब्जेक्ट भी आता है तो वो वन से ही आ जाता है, ना कि ऑब्जेक्ट पर्सन के अकॉर्डिंग आएगा। सो गाइस, हम यहाँ पे देखें हमारा जो एरर होगा वो सी पार्ट में, सी पार्ट में एरर इस वजह से होगा, यहाँ पे हिज की जगह हमको यूज करना पड़ेगा वंस, क्योंकि वन का पेयर वंस होता है। आप लोग सभी जानते होंगे कि अगर वन कभी भी सब्जेक्ट है तो जो उसका ऑब्जेक्ट आएगा तो वंस आएगा, ना ही और कोई आपका जो है ऑब्जेक्ट यूज़ किया जाएगा। सो ये बात करें एरर की तो हमारी एरर सी पार्ट में है और आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें भी हमें स्पॉटिंग एरर बनाना है। No sooner had he arrive that her friends arrange the reception in her our honour in the best resort in the town. मतलब कि जो उनके फ्रेंड थे और वो सभी आए थे और उन्होंने अच्छा एक रिसेप्शन में अरेंजमेंट किया था। कहाँ पे किया था? एक रिसोर्ट में किया था। रिसोर्ट जो आपकी शादी समारोह वाले स्थान होते हैं जिनको हम रिसोर्ट बोलते हैं। अब हम बात करें नो सूनर के अकॉर्डिंग, हमें पहले कंजंक्शन के अकॉर्डिंग देखना चाहिए कि वर्ब पहले आए, बिल्कुल सही है, वर्ब पहले आए तो ए पार्ट में एरर कोई नहीं हो सकती। लेकिन फिर देखो आगे सेंटेंस और पढ़ते हैं, सी अराइव के बाद डेट, लेकिन सो, नो सूनर का जो पेयर होता है कंजंक्शन का वो क्या होता है? Then होता है, डेट नहीं होता। सो गाइस एरर की बात करें तो एरर हमारी ए पार्ट में है। तो I hope आप सभी को ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। एरर नो सूनर के साथ then आता है, ठीक है, तो इस कर्सरी के साथ वेन आता है, इसके अकॉर्डिंग आपकी एरर ए पार्ट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Madhuri and I have done my work patiently and delightfully just for our safe and secure future. ठीक, Madhuri and I have done, यहाँ पे जब बात कर रहा है दो पर्सन की, एक माधुरी एक आई, जब दो पर्सन की बात कर रहा है तो मतलब प्लूरल, जब प्लूरल हमारा सब्जेक्ट हो गया तो वर्ब हमारी प्लूरल बिल्कुल सही है, लेकिन फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट हमारा अपना कैसे पोजीशन बता सकता है, अपना कैसे आधार ब-, अधिकार बता सकता है। तो यहाँ पे माई नहीं यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे अवर। अवर आपका ऑब्जेक्ट आएगा, क्योंकि हम की बात करेगा, हमारा बात करेगा, ना कि मेरा बात करेगा, क्योंकि जब दो पर्सन है तो दो पर्सन के अकॉर्डिंग अवर यूज़ होगा। सो गाइस यहाँ पे आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया कि इधर ये पार्ट में है और अवर के अवर यहाँ पे होगा माई के अकॉर्डिंग, क्योंकि माई एक अपने पर्टिकुलर अपने प्रेफरेंस के लिए बोला जाता है। जब यहाँ पे दो लोगों की बात कर रहा है तो अवर ही यूज होगा। तो I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन the blank से और लिया गया किससे, प्रीपोजिशन से। अब यहाँ बात करें don't stand the rail a paint is wet. अब यहाँ पे बात करें तो don't stand the rail, तो मतलब कि रेल के तुम क्या करोगे, रेल के ऑन पर खड़े हो गए या फिर एट या किसी भी प्लेस का, रेल तो एक जगह मूविंग नहीं, मूविंग करती है, तो मूविंग के लिए तो हम ऑन टू का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑन टू इसलिए परफेक्ट नहीं है क्योंकि don't negative बोल रहा है ना, निगेटिव जब किसी के अगेंस्ट ही होता है व्यक्ति तभी हम उसको निगेटिव बोलते हैं, तो खिलाफ जब होता है तो don't stand against the rail the paint is still wet. So guys right answer हमारा कौन सा हो जाएगा, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिल इन the blank से, इसमें क्या पूछ रहा है कि if I dash enough experience so I would have got the appointment. अब यहाँ पे बात करें वुड हैव, वुड हैव हमारा वुड हैव के अकॉर्डिंग हमें क्या यूज़ करना चाहिए, परफेक्ट है। सो गाइस हम हमें परफेक्ट ही टेंस यूज़ करना पड़ेगा और परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग ये तो देख रहे हैं बैड लिखा है तो ये तो वैसे भी नहीं होगा, पास्ट है तो ये वुड हैव हैड दो बार पास्ट है एक ही सेंटेंस में कैसे आ सकता है, ठीक। और वर यहाँ पे वर के क्योंकि कंडीशन तो बता रहा है लेकिन परफेक्ट में बता रहा है, और परफेक्ट में बता रहा है तो जो पा-, पास्ट का भी होगा वो परफेक्ट में आएगा, तो हैड हैड हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको लगा होगा कि हैड तो यूज किया गया लेकिन हैड क्यों यूज किया गया, ये जो एक आपका हैड है वो तो आपका हेल्पिंग वर्ब है, लेकिन एक जो हैड है वो आपकी वर्ब है, वर्ब जिसको हम वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं बोलते, हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। सो गाइस सेकेंड हैड हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म रिप्रेजेंट कर रहा है। सो गाइस आपको क्लियर हो गया होगा ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन the blanks I could hardly recognise him I saw him. तो यहाँ पे हमने बात किया था कि स्कैर्सली, हार्डली, रेयरली, बेयरली इनके साथ क्या आता है। I hope आप सभी को ये अच्छी तरीके से क्वेश्चन आता होगा और पता भी होगा। यहाँ पे जब हमें हार्डली की बात कर रहे हैं तो इसका पेयर क्या होता है, हमेशा इसका जो कंजंक्शन होता है वो हार्डली के साथ वेन आता है, स्कैर्सली के साथ वेन आता है और नो सुनर के साथ then आता है। ऐसे ही इसका वेन होगा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिल इन the blank से लिया गया, इसमें पूछ रहा है William Shakespeare was the greatest playwright playwright of the time. अब यहाँ पे बात करें हम कि विलियम शेक्सपियर की बात कर रहा है, एक तो विलियम शेक्सपियर को एक राइटर के तरीके से हम जान सकते हैं, ठीक, लेकिन अगर आप वैसे भी नहीं जान सक पा रहे हैं तो आप सीधा फंडा लगाइए कि ये ग्रेटेस्ट क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है। अब हमेशा सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल हमारा क्या आता है, द आता है। तो I hope आप सभी को क्लियर होगा कि हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर बात करें, यहाँ पे पूछ रहा है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताओ। इसमें पूछ रहा है one who copies from other writer, मतलब कि वो कौन है जो अदर लेखकों मतलब दूसरे लेखकों को की कॉपी करता है, तो उसको हम बोलते हैं प्लेंगरिस्ट। प्लेंगरिस्ट मीन्स होता है मतलब कि one who writes the other writer copies, उसको हम क्या बोलते हैं, प्लेंगरिस्ट। अब कंटेंडर की वो बात करें जो मतलब कि कंटेंट बनाता है, जो कंटेंट देखते हैं आप किसी भी टीचर कंटेंट हायर करता है, मतलब कि जो हमारा जो हमको पढ़ाना है उसके लिए वो तैयार करता है पूरा कंटेंट कि ये ये पढ़ाना, ये सिलेबस, उसको बोलते हैं कंटेंडर, ठीक। ऑफेंडर मतलब कि जब किसी के लाइफ में ऑफेंडर लग जाता है तो मतलब कि एक दाग तरीके ऑफेंडर होना जिसको हम बोलते हैं, मतलब कि इसका ये बिहेवियर में एक थोड़ा चेंजमेंट, ठीक, उसको हम ऑफेंडर बोलते हैं। एंटागोनिस्टिक आप सभी जानते होंगे, जब कोई चीज़ किसी के विपरीत होती है तो एंटागोनिस्टिक यूज करते हैं। यहाँ पे हमसे पूछ रहा है मिस करेक्ट स्पेलिंग वर्ड बताइए। अब यहाँ पे करेस्पॉन्डेंट का देखो तो यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, करेस्पॉन्डिंग को हमको सिर्फ क्या करना है, हमको अपने कॉपी में लिखना है करेस्पॉन्डिंग की मीनिंग। इसको चारों ऑप्शन को ना देख के अपने कॉपी में लिखना है, बस तुरंत आपको ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इसमें देख के अगर करते हैं क्वेश्चन तो तुरंत आपका क्वेश्चन गलत होगा, क्योंकि इसमें मोस्ट कंफ्यूजन होता है। इसलिए अपनी कॉपी में जो लिखिए वही आए, बस वही सही कर दीजिए। जैसे हम करस्पॉन्डिंग की बात करें, C O R double R E S P O N D E N T, सिर्फ आप ऐसे ही कर सकते हैं। इस ट्रिक से आपका मिस स्पेल्ड और मिस करेक्ट वर्ड कभी भी नहीं गलत होगा। अगर आप ऑप्शन के चारों के चक्कर में पड़ेंगे तुरंत आपका गलत हो जाएगा, श्योर है। इसलिए राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, डी नंबर। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें पूछ रहा है ईडियम एंड फ्रेजेस बताइए। Idiom phrases, I am afraid he is burning the candle at both ends and running his life. अब यहाँ पे burning and candle, burning the candle की बात करें तो बर्निंग the candle मतलब कि जो अपना सब कुछ जला दे, मतलब कि अपना शरीर, अपना पैसा, अपनी जो भी जो कुछ है उसके पास सब कुछ को ख़त्म कर देना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं बर्निंग the candle. मतलब कि एक तरीके से मोमबत्ती आप लोग देखते हैं कि मोमबत्ती अपनी जो होती है पिघल जाती है, धागा भी जला देती है। सो गाइस उसके अकॉर्डिंग देखें तो अपनी वो मोमबत्ती क्या जलाती है, अपनी एनर्जी जला देती है। अब एनर्जी जला देती है तो आपको लगेगा कि wasting is money burning the candle, मतलब कि कैंडल जलाओगे तो अपनी मनी को वेस्ट करोगे क्योंकि मनी से आप कैंडल परचेज करके लाते हो, लेकिन ये आपका रॉन्ग आंसर हो जाएगा। राइट आंसर होगा ओवर टैक्सिंग his energies, मतलब कि अपनी एनर्जी को ओवर टॉक्सिंग करना, ठीक है। तो इस वजह से हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बिकम ओवर ओवर जेन्यूरस मतलब कि एक मतलब कि ओवर जेन्यूरस बनना, ठीक। और लॉसिंग इज ऑब्जेक्टिव मतलब कि जो भी आपके पास ऑप्शन बचे भी हैं, ऑब्जेक्ट जो बचे भी हैं उनको भी तुम आप बेकार कर देते हैं, तो इसके लिए ये कोई सुटेबल नहीं है। जो आपका राइट आंसर है आपका C number only right answer होगा, सी। सो आपको गाइस क्लियर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बात करें वैसिलिएट करना। वैसिलिएट आपने सुना होगा, एसिलरेट, एसिलरेट मतलब कि जो आप लोग त्वरित करते हैं फिजिक्स के कॉन्सेप्ट में, ठीक है, एसिलरेशन। सो तो उसमें बात करें तो एसिलरेट वैसिलिएट से मिलके बना एसिलरेट, ठीक है। तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ को इंक्रीज कर देना, इंक्रीज कर देना, ठीक है। अब किसी चीज़ को इंक्रीज कर देना तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो इसमें पूछा अपोजिट मीन बताइए। एम्पलीफाई, एम्पलीफाई जब यूज़ किया जाता है, जो आपका एम्पलीफायर होता है, जो प्रवर्धक होता है, वो किसके वॉइस को इंक्रीज करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंस मतलब कि लगातार। इरेडिकेट, इरेडिकेट मतलब कि किसी को नीचा कर देना, नीचा दिखा देना। कंसिस्टेंस मतलब कि वो इस काम का बिल्कुल प्रॉपर वे में काम होना, मतलब कि न बढ़ना न घटना, बिल्कुल एक लाइन पे काम का चलना, ठीक है। अगर लेकिन वो काम अगर इंक्रीज हो रहा है, ऐसे जा रहा है, ठीक, वो एसिलेट हो रहा है मतलब वैसिलेट हो रहा है मतलब कि त्वरित हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे बात करें तो हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इरेडिकेट मतलब कि किसी को इरेडिकेट करना मतलब कि किसी को नीचे आकर दिखाना। सो गाइस हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, D number. Find the synonyms of the word, इसमें पूछ रहे सिनोनिम्स बताइए। रिकुपरेट, रिकुपरेट, रिकुपरेट का मतलब क्या होता है, पहला ऑप्शन दिया है रिकैप्चर करना, नंबर बी दिया है डिलाइट, नंबर सी दिया है रिकवर और नंबर डी दिया है ओवरकम। अब यहाँ पे बात करें रिकुपरेट मतलब कि एक तरीके से आप ऐसे याद करो, री का मतलब होता है जहाँ थे फिर वहाँ वापस चला आना, मतलब कि किसी चीज़ का पुनः करना, पुनः स्टार्ट करना। तो री का जो आपका ये होता है रूट वर्ड री का, उसका मतलब ही होता है पुनः करना। जैसे आपका प्री होता है वैसे री होता है, ठीक है। तो जब इसका मतलब ही होता है पुनः करना, तो मतलब कि उस चीज़ को आप क्या कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं। आप कहते हैं ना किसी काम को रिकवर करना मतलब कि ये हमारा काम पीछे छूट गया, ये हमारा काम बड़ा आगे चल गया, ये हमारा काम बिगड़ गया, तो उसको क्या किया जाता है, रिकवर किया जाता है। तो राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, सी नंबर रिकवर। ओवरकम करना मतलब कि ज़्यादा कम ज़्यादा कम ज़्यादा ओवरकम करना। डिलाइट मतलब कि आप सही जानते हो डिलाइट जो परिश्रम होता है। रिकैप्चर करना मतलब किसी चीज़ को अगेन कैप्चर करना, ठीक है। तो आप आई होप आप सभी को क्लियर हो गया होगा ये भी क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा एक्टिव एंड पैसिव से change the voice, they have made a film based on his novels. So हमारी गाइस बात करें तो हमारा सब्जेक्ट क्या बनेगा, आ फिल्म। आ फिल्म के अकॉर्डिंग देखा इसमें किसमें सब में है, ठीक, आ फिल्म सी। उसके बाद हम देखते हैं आ फिल्म के अकॉर्डिंग हमारा सब्जेक्ट क्या आएगा, सिंगुलर, तो ये हमारा गलत। उसके बाद हमारा सेंटेंस जब प्रेजेंट की बात कर रहा है तो ये भी पास्ट गलत, ठीक। अब बचे दो ऑप्शन, दो ऑप्शन में हमें कौन सा चूज़ करना है उसके बारे में बात करें तो a film based on his novels ये आपका अलग से जुड़ जाएगा यूनिवर्स एक तरीके से सुपरफ्लुअस के तरीके। बाकी तो हम पढ़ें तो a film has been made, ठीक है, लेकिन जो बीच में सुपरफ्लुअस जुड़ा है तो वो पहले आता है इन सभी से वर्ब से, ठीक है। सो गाइस हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर। लेकिन आपको क्या लगेगा, राइट आंसर हमारा डी नंबर है, लेकिन बट आपका सी नंबर ही राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा change the narration, what is the wonderful time we had there, she explain. तो शी एक्सप्लेन that, ठीक है। अब यहाँ पे what a wonderful time we had there, we had के अकॉर्डिंग हम देखें तो यहाँ पे हमारा ये प्रेजेंट में हैव आ गया इसको, तो वैसे भी गलत होगा क्योंकि पास्ट में होना चाहिए, ठीक। अब यहाँ पे देखें that they had quite a wonderful time, अब यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे दे, लेकिन जब हमारा फर्स्ट सेंटेंस, जब हमारे दोनों सेंटेंस सिंपल हैं तो उसमें दे लगाने की, प्लूरल लगाने की क्या ज़रूरत है। तो सो गाइस सी के according she explain that she had quite a wonderful, quite a wonderful time there. So guys यहाँ पे देखें तो हमारे राइट आंसर दोनों हैं क्योंकि इसमें दोनों सेम ही लिखे हैं। तो सो गाइस हमारा राइट आंसर ए बी जो मनो आप वो लगा सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन पूछ रहा है पी क्यू आर एस से पूछ रहा है, पी क्यू आर एस पूछ रहा है Sherlock Holmes Holmes is the who is in a state of grace is raised to the status because in him scientific curiosity exponential individual of the heroic passion. अब हमको कुछ नहीं देखना, सीधा ऑप्शन देखना है आपको एग्जाम में। सबसे पहले ऑप्शन हमने देखा कि ये दो ऑप्शन बी और सी सेम है। सो हम पहले सेंटेंस को सी से एस से पकड़ लेते हैं, एस इसमें स्टार्टिंग है। तो Sherlock Holmes is the exponential and individual. अब हमें पता चल गया कि इसके बाद जो आएगा तो क्या आएगा, तो इसके बाद सीधा आएगी हमारी वर्ब आएगी, क्योंकि इंडिविजुअल के बाद हमारी आएगी वर्ब, तो उसके अकॉर्डिंग देखें तो हमारा राइट आंसर सी नंबर तुरंत हो जाएगा। लेकिन अगर आप पूरा घूमते हैं तो फिर आप नहीं पकड़ पाएंगे। अगर आप आर देखते हैं तो आर के बाद because reason बता रहा है साइंटिफिक क्यूरियोसिटी, और उसके बाद क्या आपका is raise the status with the status, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। जो आपका राइट आंसर होगा वो यही होगा। सो ऐसा आपका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, no sooner had the realise the blunder than she began to the take corrective measure. यहाँ पे हमको सेंटेंस इंप्रूवमेंट बताना है, इसमें चारों तीनों ऑप्शन में चारों में से यहाँ पे क्या आएगा। तो यहाँ बात करें नो सूनर के अकॉर्डिंग हैड आया तो नो सूनर का पेयर क्या होता है आप सभी को पता है, then होता है। तो यहाँ पे बात करें तो ये हमारा ऑप्शन then पहले कट गया, अब वेन पहले कट गया, बचा क्या बी नंबर। लेकिन हम देखें यहाँ पे जो हमारा टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, लेकिन यहाँ पे बिगिन के बाद तो टू आएगा आएगा क्योंकि इन्फिनिटिव है। और अगर इन्फिनिटिव के अकॉर्डिंग देखें तो हमारा राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, नो एरर। सो गाइस आपको ये क्वेश्चन 16 क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। इसमें पूछ रहा है change the plural form. So यहाँ पे पूछ रहा है ह्यूमन का प्लूरल बताइए। जो ह्यूमन का प्लूरल होगा तो आप सभी जानते हैं मैन का प्लूरल क्या होता है, मैन होता है एम ई एन। वैसे ही ह्यूमन का प्लूरल वुमेन का plural women, M E N. So guys हम बात करें यहाँ पे राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, बी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। किसमें, इसमें हमें यस या ई एस नहीं ऐड करना पड़ता। सो गाइस आई होप आप सभी को वीडियो क्लियर हो गया होगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कर दें। Thank you so much watching this video.